वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम हामिद खां है। Ariha Birds में आप लोगों को खुश आमदीद है। शायद आप लोगों को पहले भी पता होगा कि मेरे पास पीकॉक्स हैं। पीकॉक्स मैंने शौक़ से रखा हुआ है एक पेयर और मैं हर साल ब्रीड करवाता हूँ। तो माशाल्लाह पीकॉक की लेइंग स्टार्ट होगी, आज पहला अंडा आया है। तो मैं अपने दोस्त की तरफ गया था, मैंने अपने दोस्त को बोला कि यार मुझे मुर्गी चाहिए अंडों पे बिठाने के लिए, बच्चे निकलवाने मुर्गे। तो दोस्त ने कहा दो दिन पहले ही मुर्गी उठी है, जब अंडे नहीं थे तो वो पहले तो उसने कह लें कि जिसको बोलते हैं ना कुड़क मल लेना, सेवे पे बैठ जाना, तो वो जब अंडे नहीं थे तो ये मुर्गी उठ गई थी, खुली फिर रही थी। तो मैंने कहा आप दे दें, कोई बात नहीं। तो पिछली दफ़ा भी इसी मुर्गी पे मैंने बच्चे निकलवाए थे, तो मैं अभी लेके आया हूँ अपने पास ये। तो ये आज की डेट का एक पीकॉक का एग है, इस पर डेट लिखी हुई है सोलह तीन तेईस, आज सोलह तारीख है, आज की डेट का एग है ये। तो अब मैं इसके नीचे ये रख लूँगा, तो ये देखते हैं क्या रिस्पॉन्स होता है इसका। ये अंडा हमने इसके पास रख दिया है, देखो ये क्या करती है। तो ये बैठ जाएगी, उम्मीद है इंशाल्लाह लाजमी अंडे की केयर करेगी, अंडे को संभाल लेगी। पीकॉक्स अभी मेरे पास अंडे मौजूद नहीं है, और और अंडे मौजूद होते तो और भी रख देता। तो बाज़ार के अंडे भी आप रख सकते हैं, साथ में एक अंडा ना रखें आप। अगर मुर्गी कोई अच्छी ख़ानदानी हो तो एक अंडे पर भी वो बैठ जाएगी, कोई इशू नहीं है। अगर तो इसने अंडा अपनी तरफ खींच लिया और अपने नीचे इसने कर लिया, इस पर बैठ गई, फिर तो कह लें कि भी हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आएगा इंशाल्लाह, नहीं तो फिर कोई और मुर्गी ढूंढनी पड़ेगी। तो आपने कोशिश करनी है कि जिस डेट का अंडा हो उसी डेट या उससे अगले दिन आपने अंडा मुर्गी के नीचे ज़रूर रखना है। तो पिछली दफ़ा मुझे 99 परसेंट रिज़ल्ट मिला है मुर्गी के नीचे, और माशाल्लाह सारे बच्चे थर्टी सिक्स या थर्टी सेवन अंडे थे, सॉरी फोर्टी एग्स थे, और उसमें से थर्टी सिक्स बच्चे निकले थे। तकरीबन नाइन्टी नाइन परसेंट ही हो गया रिज़ल्ट, और माशाल्लाह बहुत बेहतरीन रिस्पॉन्स आया है। तो आपने करना क्या है, अंडा आज इसके नीचे मैंने रख दिया, डेट ऊपर अंडे की लिखी हुई है। जब इस अंडे को 25 दिन हो जाएंगे या छब्बीस पच्चीस दिन हो जाएंगे, जब मैंने इस अंडे को इसके नीचे से उठा लेना है, इसको उठा के incobaters में रख देना है। ये है कि ये अंडा सुबह नहीं देगी पीकॉक, एक अंडा परसों देगी, फिर एक दिन छोड़ के एक दिन देगी। इसके नीचे तब तक आज से पच्चीस दिन बाद तक इसके नीचे दस बारह अंडे हो जाएंगे। दस अंडे तक सुकून से संभाल लेती है, अगर देसी असील मुर्गी हो, ख़ानदानी मुर्गी हो। तो इसके नीचे से मैंने ये अंडा उठा लेना है पच्चीस दिन बाद, और जब अगले अंडे को पच्चीस दिन होंगे तो मैंने वो भी उठा लेना है।
जैसे जैसे पच्चीस दिन होते रहेंगे, मैं इसको उठाता रहूँगा। हर अंडे को मैंने पच्चीस दिन बाद उठा के incobaters में धर देना है। और जब incobaters में रखा जाएगा अंडा तो उसको कह लें कि आप दो दिन या तीन दिन बाद उसमें से बच्चा निकलेगा। तो दो या तीन दिन बाद बच्चा निकलेगा, जैसे जैसे बच्चे निकलते जाएंगे उसको हम ब्रूडर में छोड़ते जाएंगे। इस फ़ीमेल को आप भले तीन महीने बिठाए रखें, दाने पानी का ख्याल करना है अपने। सुबह के टाइम में इसको जो है अपने एक दफ़ा लाजमी खुले छोड़ना है। ये देखें मैंने ऐसी जगह पे बिठाई है, एयर कूलर की बॉडी है, मैंने सिर्फ इसीलिए ये बनाई हुई थी मुर्गी को बिठाने के लिए। इसको सुबह मैं खोल दूँगा, दाना पानी जो है ना खा पी के आके दोबारा फिर अंडे पे बैठ जाएगी ये खुद ब खुद ही। तो इसने अभी तक अंडा संभाला नहीं है, देखते हैं क्या करती है। इसको थोड़ा सा टहलाते हैं, क्या करती है देखते हैं। ये संभालेगी, बैठेगी, लग रहा है, लग रहा है। ये देखें ये अंडे की तरफ हो रही है और ये संभाल लेगी अंडे को। अंडे को जब इसने बैठ गई अंडे पे तो समझ लें कि इसने सेवा ये ले ले जी, ये अंडे को इसने संभाल लिया है, अंडे के पास बैठ गई है। इस तरह से इसने अंडा अपने नीचे नहीं लिया अभी। जब ये अपने नीचे लेगी अंडे को तो फिर इसमें जो है सेवा तो है, क्योंकि मुर्गी जो दूसरी होती है वो भाग जाती है। इसके नीचे कर देते हैं थोड़ा सा, ये लीजिए इसके नीचे कर दिए। आवाज़ जो निकाल रही है ना, इससे लग रहा है कि इसने सेवा अभी नहीं छोड़ा। ये केयर कर लेगी, संभाल लेगी अंडे को। लाइट ऑफ करते हैं, फ्लैश ऑफ करते हैं मोबाइल का। लो जी मुर्गी अंडे पे बैठ गई है, तो ये अंडे को अब संभाल लेगी। नहीं जी thank you. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन देते रहें।